दोस्तों आपने कई बार सोचा होगा भारत के सबसे अमीर व्यक्ति मुकेश अमबानी हर महिने कितना कमाते होंगे या यूँ कहें कि उनकी सैलरी कितनी होगी क्योंकि ये बहुत अमीर है तो शायद आपको लगता हो कि वे 5 से 10 करोड रुपए हर महिने कमाते होंगे या फिर उससे जादा कमाते होंगे एक आम आदमे इतना ही सोच सकता है लेकिन आज हम आपको बताएंगे मुकेश अमबानी हर महीने नहीं हर दिन नहीं हर सेकंड और मिनट कितना कमाते हैं और यकीन मानी आपके पैरोतला जमीन खिसक जाएगी उनकी कमाई जानकर तो चले जानते हैं मुकेश अमबानी एक मिनट में कितना कमाते हैं एक आम आदमे के लिए एक मिनट का समय बहुत कम होता है लेकिन उकेशम्मानी की सैलरी 2008 से 2009 तक हर साल 15 करोड सैलरी मिलती थी। इस हिसाब से देखे दो उकेशम्मानी की सैलरी हर मिनट 285 रुपए हर घंटे 17,123 रुपए और हर दिन 4.1 लाख रुपए होती है। 2020 और 2021 में उनों ने सैलरी ना लेने का फैंसला किया। वैसे इसके लावे इनकी कमाई डिवीडेंड से भी होती है। जिसमें हर मिनट 37,824 रुपए हर घंटे 22.7 लाख रुपए और हर दिन 5.5 करोड रुपए कमा लिते हैं। बतादें अंबानी परिवार के पास 5.74 लाख करोड रुपए की समपत्ती है। ये दुनिया के पांच में सबसे बड़े अमीर फैमिली है। वहीं अगर बात की जाए अंबानी को अपने कारुबार से कितने कमाई होती है तो जून ती माही से रिलाइंस को 13,806 करोड बताद नहीं करेंगे क्योंकि जितनी देर में वो अपने 2000 रुपर उठाएंगे उतनी देर में वो एक करोड से जदा कमा लेंगे। वहीं आपको ये भी बता दे कि मुकेश अंबानी का घर एंटीलिया जब बना था और तब से लेकर अब तक हमेशा ही अपने खासियतों की वज़े से चर्चा में रहता है। एंटीलिया दुबई के अल्टा मांट में से तह जो के 27 मंजिला इमारत है। इस घर की साफ सफाई के लिए 609 कर रहते हैं। इस घर में 686 कारे एक साथ खड़ी रहती हैं। और छट पर तीन हैलिपैड भी मौजूद हैं। यही नहीं उन साइडर की रिपोर्ट के मुताबिक इस आलिशान घर की कीमत 10,000 करोड रुपए है। अब आप सोचने होंगे मुकेश अमबानी के पास तो किसी चीज़ की कमी नहीं है तो फिर तो वो सुबह आराम से उठते होंगे ऐसा बिलकुल नहीं है। मुकेश अमबानी की लाइफ इसके बिलकुल उलट है। वो सुबह जल्दी उठकर अपना काम शुरू कर देते हैं। बताया जाता है वो हर दिन अपने काम की शुरुआत से पहले अपनी मा कोकिला बेन का अशिरवाद जरूर लेते हैं। इसके लावा वो रविवार का दिन अपने परिवार के लिए र और देना